मेरा पहला क्वेश्चन ये है कि स्टॉक में Momentum कैसे आइडेंटिफाई होती है?
स्टॉक में देखो, मैंने आ, मेरे एक्स मैंने जब एक वर्कशॉप किया था दिल्ली में, तो मैंने उन लोगों को कुछ मेरे एक्सपीरियंस के बेस पे बताया था।
हम्म। हम्म।
तभी एक बंदे ने मुझे बताया था कि आपने जो बताया ना, ये वीकअप की बुक में पूरा क्लियर लिखा हुआ है, जैसे आपका एक्सपीरियंस शेयर किया उसने ऐसा भी लिखा हुआ है। फिर मैंने वो बुक पढ़ा तो फिर मैं मुझे लगा कि सेम ये इसने जो भी बुक में लिखा है वो एक्सपीरियंस बेस पे लिखा है, आ, कोई थियोरेटिकल ज्ञान नहीं लिखा है उसने बुक में।
हम्म। हम्म।
तो उसमें देखो, अगर कोई भी स्टॉक को ऊपर या नीचे जाना होता है, बराबर, या तो फिर उसमें इनसाइडर इंफॉर्मेशन बड़े लोगों को पहले मिल जाती है, Public को बाद में आती है।
हम्म। Correct. करेक्ट।
अगर मान लो कि अगर वो ऊपर जाने वाला है, इसको ऊपर लेके जाना है, अच्छा न्यूज़ आने वाला है, तो इनसाइडर इंफॉर्मेशन में वो क्या पहले से ही एक्यूमुलेशन चालू कर देते हैं बड़े लोग, या तो डिलीवरी बेस्ड बाइंग कर लेंगे उसमें मैक्सिमम, और साथ में ऊपर लेने जाने के टाइम पे वो फ्यूचर में भी एक्यूमुलेशन कर लेंगे, वो सब करते हैं।
Right. राइट। Right.
Same ऐसा अगर चलो उसमें बैड न्यूज़ आने वाला है तो सेम ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन फेज़ रहता है, एक एक्यूमुलेशन फेज़ रहता है अपना।
Hmm. Hmm.
और डिस्ट्रीब्यूशन फेज़ और एक्यूमुलेशन फेज़ कभी छोटा नहीं रहता है, वो बड़ा ही रहता है। एक महीने का रहेगा, दो महीने का रहेगा, तीन महीने का भी रह सकता है, चार महीने का भी रह सकता है।
Okay.
और वैसे देखो, वो जब वो फेज़ ख़त्म होता है ना, एक्यूमुलेशन और डिस्ट्रीब्यूशन, उसके बाद जो रेंज ब्रेकआउट होता है वो आपको एक लंबा मुंह दे देती है, और उसी में ही मेरा ट्रेडिंग होता है, वही स्टॉक में।
ओके.
बाकी कोई भी स्टॉक में मैं ट्रेड नहीं करूँगा। अगर
एक, एक एग्जांपल ले कोई स्टॉक का, कोई चार्ट देख के जिसमें रिसेंटली आपने कोई ट्रेड भी किया हो ऐसा कोई।
एग्जांपल लेंगे, रिसेंटली देखो मैंने पब्लिक में बोला था कि टाटा ग्लोबल है, एक है, एक भारती एयरटेल है, तो उसमें हम चलो मान लो कि हम टाटा ग्लोबल का एग्जांपल देखते हैं कि मैंने उसको क्यों बाय किया था।
हाँ, हाँ, या करेक्ट,
देखो ये टाटा ग्लोबल का टू इयर्स का चार्ट है।
ओके,
टू इयर्स पहले उसने जो ऑल टाइम हाई बनाया था ऑलमोस्ट थ्री थर्टी के पास, उसको नीचे आने के लिए उसने बहुत सारा टाइम ले लिया, almost more than one year.
Right,
Three thirty से वो नीचे आया था अपना वन एटी, वन एटी के आसपास आया नीचे, और वही पीरियड उसको ख़त्म करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगा।
hmm, hmm, right,
less than one year में वो वापस अपने जहाँ पे था लेवल वही वहाँ पे लेवल पे चला गया।
राइट,
अभी इतना जान लो कि अगर वो नीचे आ रहा है और विद इन नाइन मंथ्स में वो ऊपर चला जाता है, बराबर, तो उसमें कुछ तो होगा तो अभी ऊपर गया है।
बराबर। क्योंकि कोई ऐस, ऐसा मत सोचो कि अभी ये ऊपर चला गया तो और ऊपर नहीं जाएगा।
हम्म।
दो साल दो साल पहले वो ऊपर था, वो नीचे आ गया, मतलब फिर सेलिंग प्रेशर तो इसमें ऑलवेज रहेगा।
हम्म। हम्म।
330 से अगर कोई स्टॉक 180 आता है तो डेफिनेटली इसमें जो भी लोग यहाँ पे फंसे हैं डिलीवरी बेस बाय करके, वो जैसे जैसे ऊपर जाएगा वो अपना एग्जिट पॉइंट करेंगे, तो सेलिंग प्रेशर तो रहेगा।
करेक्ट।
अगर वो सेलिंग प्रेशर कम पीरियड में अगर एब्सॉर्ब हो जाता है तो मान लो कि इसमें बड़ा मूव आने वाला है।
हम्म। हम्म। राइट।
ये मेरा एक्सपीरियंस के बेस पे बोल रहा हूँ।
तो इसका मतलब प्राइस मूवमेंट और कितना जल्दी वो प्राइस मूव होना।
हाँ, टाइम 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 पीरियड में कितने टाइम पीरियड में वो ऊपर जाता है।
राइट। Correct, correct.
अभी इस ये चार्ट को हम अभी हम छोटा कर देंगे, नाइन मंथ्स में आ जाएंगे, टू ईयर्स से।
हम्म। हम्म।
अभी देखो जैसे हम अभी हम नाइन मंथ्स में आ गए।
हम्म।
पहला देखो अब जैसे कि मैंने एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन फेज बताया, देखो यहाँ पे जब भी आप वॉच करते हो ये जो पीरियड है पूरा आप चेक करोगे,
हम्म। हम्म।
ये पीरियड है पूरा एक्यूमुलेशन जोन, क्योंकि इस, इसके बाद स्टॉक ने अपसाइड रेंज ब्रेकआउट दिया है।
हम्म।
यहाँ पे मान लो जब भी एक्यूमुलेशन फेज डिस्ट्रीब्यूशन फेज जब भी होता है तो नीचे वॉल्यूम एक्टिविटी बहुत कम हो जाता है, ना उसमें सेलिंग आएगा ना बाइंग आएगा।
अच्छा।
मीन्स वो धीरे धीरे स्टॉक में आइदर यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है एक्यूमुलेशन हो रहा है, वो हमको पता नहीं चलेगा अभी क्या होने वाला है। जब भी इसका रेंज ब्रेक होगा तब हमें पता चलेगा कि इसमें एक्यूमुलेशन हो चुका है और अभी स्टॉक में अपसाइड मूवमेंट आने वाला है। अगर अभी टाटा ग्लोबल के केस में जैसे उसने 280 का रेंज ब्रेक करके जो यहाँ पे जो हाई कैंडल जो बनाया था यहाँ पे, ये ये आप देख रहे हो हाई कैंडल जो है उसको देखो, वो कैंडल के नीचे आया यहाँ पे, लेकिन वो धीरे धीरे लो वॉल्यूम में आया।
हम्म। हम्म। क्लोज नहीं हुआ। हम्म।
यहाँ पे क्या होता है कि अगर मान लो कि स्टॉक ऊपर ज़्यादा है तो बीच बीच में जो बड़े जो लोग रहे तो वीकेंड्स को वो रिमूव कर देते हैं, क्योंकि वो रैली में पार्टिसिपेट करने नहीं देंगे।
हम्म। हम्म।
अगर यहाँ से अगर इमीडिएटली अगर वो चले जाएगा तो रिटेलर्स को भी बेनिफिट हो जाएगा, वो भी प्रॉफिट बुक करेंगे और साथ में वो भी करेंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो मज़ा उनको जो लॉस करवाने में आता है ना बड़े लोगों को, रिटेलर्स को, वो कहीं पे भी नहीं आता, मैं मेरा मानना है।
हम्म। हम्म।
तो अभी यहाँ पे देखो ये भी यही कैंडल जो हैवी वॉल्यूम से बाइंग हुआ था वो सस्टेन कर रहा है यहाँ पे, बराबर।
हम्म।
यहाँ पे वन एक बार ट्राई किया ऑल टाइम फिर से हाई बनाने के लिए, बराबर।
हम्म।
यहाँ पे ट्राई किया, यहाँ पे भी ट्राई किया, वो थ्री टाइम्स अगर ये स्टॉक फेल हुआ है, अगर फोर्थ टाइम फोर्थ टाइम में अगर कोई भी अगर इसको वापस अगर ऊपर लेने लेके जाना है तो ऑब्वियसली जो भी सेलिंग प्रेशर है वो उसको एब्जॉर्ब करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर वो सेलिंग प्रेशर एब्जॉर्ब कैसे होता है वो आपको कैसे पता चलेगा, वो आपको यहाँ से ही पता चलेगा कि ये आप देख रहे हो कि जितना भी सेलिंग था वो बायर्स ने एब्जॉर्ब कर लिया, वो आपको यहाँ नीचे जो वॉल्यूम का जो बार है उससे पता चलेगा।
हम्म।
अगर मान लो कि ये ब्रेकआउट ये छोटे वॉल्यूम से आता तो मैं उसको बाई नहीं करता। यहाँ पे मुझे क्लियर इंडिकेशन है कि सेलिंग प्रेशर पूरा एब्जॉर्ब हो गया कि अभी मुझे इसमें लॉन्ग ही जाना चाहिए।
हम्म।
यहाँ से मेरा जैसे ही इसने कैंडल कंफर्मेशन मुझे यहाँ पे दे दिया, ये इमीडिएटली मैंने इसको 335 और 337 के अराउंड इसमें फ्यूचर में बाय करके रख लिया है इसको।
हाँ। हम्म हम्म।
रिसेंट ट्रेड जो मैंने लिया था अभी ये जनवरी मंथ में, आप उसका ये मेरा जो कॉन्ट्रैक्ट नोट है आपको इसमें साथ में स्क्रीनशॉट में आपको बताया जाएगा कि मैंने इसमें ट्रेड भी लिया था और उसको मैंने एग्जिट मारा था यहाँ पे 380 के आसपास उसको एग्जिट मारा था।
क्यों मारे थे एग्जिट थ्री एटी के आसपास?
अभी देखो जब भी कोई भी ब्रेकआउट स्टॉक जो ट्रेड होता है तो उसमें डेफिनेटली वो कंटिन्यूस तो ऐसे ऊपर नहीं जाएगा, थोड़ा तो पॉज लेगा।
हम्म।
अगर मेरा काम अगर चार दिन में वो हो जाता है तो मैं उसको और दो तीन महीना क्यों वेट करूँगा।
हम्म।
और उसके बाद आप देख भी सकते हो, देखो पाँच दस दिन अगर उसने यहाँ पे टाटा ग्लोबल ने ट्रेड किया है, वही रेंज में अगर वो यहाँ से 380 से लेकर 390 की रेंज में वो ट्रेड कर रहा है।
तो ये ये डिस्ट्रीब्यूशन फेज है कि ये नया एक्युमुलेशन फेज है?
हाँ, ये यहाँ पे अभी जब भी डिस्ट्रीब्यूशन फेज देखो एक दो दिन में ख़त्म नहीं होने वाला है, अगर होगा तो, और वो एक दो महीना चलेगा बराबर।
अच्छा। हम्म।
अगर डिस्ट्रीब्यूशन फेज रहेगा, अगर नीचे की रेंज ब्रेकआउट होगी तो समझ लो कि वह डिस्ट्रीब्यूशन फेज था। अगर ऊपर जाएगा तो समझ लो कि अप ट्रेंड में एक्यूमुलेशन हुआ है और ये नया हाई और बनाएगा।
हम्म हम्म। Okay okay. हम्म।
अभी देखो मेरा, मैं एज ए ट्रेडर मुझे यहाँ पे, मैं यहाँ पे क्यों बुक कर रहा हूँ, देखो यहाँ पे मैंने बाय किया है, मतलब मेरा कैपिटल भी इसमें ब्लॉक हुआ है।
राइट।
अगर मुझे चार दिन में इसने पैसे दे दिए हैं तो मुझे एफ एंड ओ में वन हंड्रेड एंड फिफ्टी स्टॉक है, कोई नया ऐसा स्टॉक मिल जाएगा जो ब्रेकआउट कर रहा है मुझे, मेरे पैसे उसमें चले जाएंगे। और आपको रिजल्ट भी मिल रहा है। देखो कि ये next five to seven trading days में आप देखो तो वो छोटी रेंज में ही घूम हो रहा है, घूम रहा है। अगर मैं इसमें मेरे पैसे ब्लॉक करते तो मुझे इसमें ज़्यादा रिटर्न भी नहीं मिलता, हो सकता है मैं और मेरे पैसे इसमें ब्लॉक रहते तो दस दिन मेरे कैपिटल जो है उसका मुझे अप्रिसिएशन नहीं मिलता।
हम्म। तो ये आपने आइडेंटिफाई कैसे किया था टाटा ग्लोबल कि डेढ़ सौ स्टॉक में how do identify कि ये स्टॉक ब्रेकआउट दे सकता है?
अभी देखो अगर आपको स्टॉक मार्केट में पैसा बनाना है तो आपको थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी।
हम्म। <laughs>
आपको रेंज, स्टॉक की रेंज याद रखनी पड़ेगी कि ये स्टॉक इसके ऊपर जाता है तो मुझे इसको वॉच लिस्ट में ऐड करना ही है। मैं इसको जब से ये कैंडल, जब ये हाई वॉल्यूम वाला कैंडल जनरेट हुआ था तब से मैं इसको देख रहा था कि कैसे ये सस्टेन कर रहा है स्मॉल पीरियड में। जब भी ये बड़ी, बड़े वॉल्यूम से ब्रेकआउट होगा तो जहाँ वहाँ पे मेरा लॉन्ग हो जाएगा या शॉर्ट हो जाएगा, कोई भी एक तरफ जहाँ पे जाएगा वो। और उसने अपर साइड का ब्रेकआउट दिया तो मेरा लॉन्ग वहाँ पे हो गया। और ये ट्रेड को मैंने पब्लिक में भी शेयर किया था कि टाटा ग्लोबल जनवरी मंथ में बुलिश हो जाएगा। रीज़न मेरा सिर्फ यही था कि आप ये देख सकते हो कि यहाँ पे देखो अप ट्रेंड में जो कंसोलिडेशन हुआ था वो ये पहला कंसोलिडेशन है, ये दूसरा है।
करेक्ट।
अगर यहाँ पे इतने लंबे पीरियड में स्टॉक कंसोलिडेशन हो रहा है, मीन्स एक्यूमुलेशन हो रहा है, तो प्रॉफिट बुकिंग के लिए, प्रॉफिट बनाने के लिए, बुकिंग के लिए नहीं, प्रॉफिट बनाने के लिए स्टॉक ऊपर लेके जाएंगे ही बड़े लोग।
तो इसका मतलब आप ये सारे एफ एन ओ के डेढ़ सौ स्टॉक्स को रोज स्टडी करते हैं?
उसमें जो लिक्विडिटी जो स्टॉक रहते हैं ना, वही मैं उसमें देख रहा हूँ।
हाँ हाँ, अच्छा,
उज्जीवन फाइनेंस जैसे जो स्टॉक है, इक्वेट्स है, उस पर मैं ज़्यादा ध्यान नहीं दूंगा।
okay okay. So top maybe top hundred और top seventy liquid, टॉप फिफ्टी लिक्विड स्टॉक्स पे ही आप उनका चार्ट स्टडी करते हैं और रेंज ब्रेकआउट निकालने की कोशिश करते हैं।
हाँ, top, top fifty, top fifty आप बोल सकते हैं। हाँ, लिक्विड स्टॉक। हम्म, हाँ।
Got it, got it.
Investments in the securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.